इस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तो आज है बार है अगस्त 2019 और यह हमारी 210 वी क्लास है 12 Important Questions आपके लिए लेकर आए है जो आपके एक्जाम और आपके नॉलेज की दरश्ची से बहुत इंपोटन्ट है इन Questions को आप मूट कर लें क्योंकि यह आपके एक्जाम में पूछे जाते है साथी Questions Related Important Fact भी हम आपको बताती है तो वो भी आपको याद रखने है दोस्तो अगर आपको MPG के और Current Affairs Related कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें Commenter Box में बताएं हम आपके आंसर जरूर करेंगे चलते हैं Question Mark हाली में किस फिल्मकार का निधन हुआ है तो दोस्तो इसका सई Option है J.O.Prakash हाली में J.O.Prakash जो एक फिल्मकार थे इनका निधन हुआ है दोस्तो आपको बता दें मशूर फिल्म नमाता और निर्देशक और एक्टर रितिक रोसन के नाना J.O.Prakash का 93 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है J.O.Prakash ने आखरी कर्फ्यू आपकी कसम आई मिलन की वेला आया सावन जूम के आए दिन बहार के जैसी कई हिट फिल्में दी है तो आपको याद रखना है हाली में J.O.Prakash इसका सही उफ्षन है Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo हाली में मीडिया के सबसे वेल्योबिल खिलाडी बने है दोस्तो आपको बता दे पुर्टगाल के फुटवालर Cristiano Ronaldo ने Social Media के Most Valuable खिलाडी बने है उनके Social Media अकाउंट पर 88.72 करोर इंटरेक्षन है यानि उनके अकाउंट पर इतने लाइक्स, कमेंड, ट्वीट, पोस्ट और रीट्वेट होते रहते हैं दोस्तो आप बता दें Ronaldo के Instagram पर सबसे ज़्यादा 7.17.7 करोर फॉल्वर से दोस्तो अगर बहीं बात करें दूसरे नमबर की तो दूसरे नमबर पर है मैसी और तीसरे नमबर पर है नेमार Next question है दोस्तो हाली में किस खिलाडी ने अंतरास्टिय क्रिकेट से सन्यास की घोशना की है तो दोस्तो इसका सई उप्षन है हासिम अमला हाली में हासिम अमला जो एक अंतरास्टिय खिलाडी थे और साउथ आफ्रीका के खिलाडी थे इन्होंने हाली में अंतरास्टिय क्रिकेट से सन्यास की घोशना की है दोस्तो दक्षन अफ्रीका के हासिम अमला ने अंतरास्टिय क्रिकेट से सन्यास की घोशना की है इन्होंने कहाए कि वे घरेलू क्रिकेट खेलते रहेंगे 15 साल के अंतरास्टी करियर में अमला ने 181 बंडे में 813 और 124 टेस्ट मैचों में 9222 रन बनाए है तो आपको याद रखना है दोस्तों हाली में हासिम अमला ने अंतरास्टी करिकेट से सन्यास की घोशना की है नेट क्वेशन हाली में किसे भारत रत्न से सम्मानित किया गया है तो दोस्तों इसका सही ओफ्षन ये सभी है प्रणाव मुखर जी, नानाजी, देशमुक और भूपेन हजारीका इन तीनों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है दोस्तो पूर्व राष्टपती प्रणव मुखर जी को राष्टपती रामनात कोविंद जीने देशक सरवोच नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा है दोस्तो समासेवी नाना जितेश्मुक और संगीतकार गीतका वोपेन हजारीका को भी मरनुपरांत भारत रत्न दिया गया है राष्टपती ने सम्मानेत हस्तियों को प्रशश्टी पत्र और प्रतिक चिन्न प्रदान किये हैं दोस्तो आपको बता दें प्रणाव मुखर जी के बारी में ये भारत के इससे पहले रास्टपती भी थे दोस्तो आपको बता दें इन तीनों में सिर्फ प्रणाव मुखर जी हैं जो हाली में जीवन थे नाना जितिश्मुक और वुपेन हजारी का इन दोनों को मर्णो प्रांत भारत रतनसी सम्मानित किया जा रहा है तो आपको ये question दोस्तो एक्जाम में पूछा जा सकता है ये most important question है नेस्ट question भारत का पहला underwater metro सुरंग कहां बनाई जाएगी तो दोस्तो इसका सई option है कोलकाता कोलकाता में भारत की पहली underwater metro सुरंग बनाई जाएगी दोस्तो हाली में देल मंत्री प्यूर स्कुयल ने यह जानकारी देते हुए कहा है कि देश की पहली water metro सुरंग कोलकाता में बनाई जाएगी भारत की दोस्तों यह हुगली नदी के नीचे चलाई जाएगी तो आपको याद रखना है दोस्तों और आपको बता दें यह जो water metro सुरंग होगी पांस सो पचास मीटर लंबी और तीस मीटर गहराई में बनेगी तो यह question एक important है आपको याद रखना है नेक्स्ट question हाली में भारत छोड़ो आंदूलन की कौन सी वर्षगांट मनाई गई है जिसका सरी option है 77 भी हाली में भारत छोड़ो आंदूलन की 77 वर्षगांट मनाई गई है दुस्तो भारत में प्रतिवर्ष 8 अगस्त को अगस्त करांथी दवस के रूप में मनाया जाता है इस दवस के द्वारा उन सभी करांथी कारियों के प्रती सर्दांजली दी जाती है जिन्होंने देश के सुदंतता संगरा में अपने प्राण नियुचावर किये हैं दोस्तों अब ये भारत छोड़ो आंदुलन की प्रस्ट भूमी क्या ठी आपको इसके बारी में बता दें 8 अगस्त 1942 को महत्मा गांधी के निततों में भारत छोड़ो आंदुलन का शुवारंब किया गया था अकिल भारती एक कॉंग्रेस समीती ने भारत छोड़ो आंदुलन के लिए प्रस्ताव पारित किया था इस आंदुलन को मुंबई के एतिहासिक गोवलिया टेंक मैदान में लौंच किया गया था इस तोरान गांधी जी ने करो या मरो का नारा भी दिया था तो ये दोस्तों important question है भारत छोड़ो आंदुलन की जो शुरूआत हुई थी वह आट अगास तो 1922 में हुई थी मादवंगानी ने करो या मरो का नारा दिया था और इसकी 77 वी वश्गाट मनाई गई है ये दोस्तों तीन important question हाली में मैंने आपको बताए है अब दोस्तों बात करते हैं मध्यप्रदेश के latest current affair की इसके बारे में हम आपको बताने वाली है तो दोस्तों बात सुरूँ से पहला को है दोस्तों हाली में किसे मध्यप्रदेश लगू उद्योग निगम में MD बनाया गया है तो दोस्तों इसका सही option है पंकच जैन हाली में पंकच जैन को लगू उद्योग निगम में MD बनाया गया है दोस्तों पंकच जैन इससे पहले अपारयक्त थे नगरिये विकास में नेश्ट कोश्चन है हाली में किसी भूपाल संभाग का अपर आयक्त बनाया गया है तो दोस्तों इसका सही option है हरी सह मीना हाली में हरी सह मीना को भूपाल संभाग का अपरायक्त बनाया गया है दोस्तो आपको बताने भूपाल संभाग की बारी में तो इसमें पांच जली है भूपाल, सीहोर, रायसेन दोस्तो दो और जले हैं मुझे याद नहीं आ रहा है अभी ये पांच जले हैं भूपाल संभाग में नेश्क वश्चन मद्य प्रदेश में कितनी हाई-टेक गोशालाएं बनाई जाएंगी जिसका सई ओफ्षन है दोस्तो सो हाई-टेक गोशालाएं मद्य प्रदेश में बनाई जाएंगी दोस्तो आपको बता दे हाली में हमारे मद्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाचीन है जो बड़े-बड़े उद्योपती हैं उनके साथ वैठक ली है इसमें दोस्तो मुकेस अंबानी के साथ भी चर्चा की गई है इनके साथ स्मार्ट सिटी के विकास नए अस्पताल वित्तिय अधो संरचना परियोजनाओं और शहरी परियोजनाओं के लिए इसके सम्मन्द में नवेश की बात की गई है इसके अलावा दोस्तो हाली में बिडला गुरुप की साथ भी मिलकर मध्यप्रदेश सरकार 100 हाइटेक गौसालें बनाएगी दोस्तो ये गौसालें अंगले 18 महीने में बिडला समूई के सामाजिक चिम्मेदारी निदी द्वारा बनाए जाएगी चलती है next question पर दोस्तो हाली में किस मध्यप्रदेश वासी को इंडियन बॉक्सिंग टीम में चुना गया है दोस्तो इसका सही option है मन्जू बंबोरिया हाली में मन्जू बंबोरिया को इंडियन बॉक्सिंग टीम में चुना गया है दोस्तो मद्यप्रदीश की मन्जू बमोरिया भारतिय महिला बॉक्सिंग टीम में चुनी गई है ये तीन अक्तूबर से रूश में होने वाली वर्ल्ड बॉक्सिंग चेंपियंशिप में पे 64 किलो वजन वर्ग में अपना दमखम दिखाएंगी दोस्तो इस टीम में मेरीकॉम और सरीता देवी सहत भारतिय कुल 10 खिलाड़ी शामिल हो रहे हैं दोस्तो आपको उता दें मन्जू बमबोरिया और जैन की खाचरो तहसिल की रहने वाली है नेस्ट क्वेश्टन है दोस्तो इस अफसर पर मत्यपरदीश के कई जिलों में जहां पर आदिवासी जन संख्या जादा है वहाँ पर इस दिवस को बड़ा जमशम और जूरदार तरीके से मनाया गया है तो ये एक दोस्तो इंप्रोटेंट क्वेशन है आपको याद रखना है हाली में किस ने 22 वी जिला इस्तरीय कैरम पृतियोगита को जीता है तो दोस्तो इसका सवी ओफशन है इर्षाद अहमद हाली में इर्षाद दोस्तो यहाँ पर इर्षाद है इस राद नहीं है इर्शाद अहमत हाली में इर्शाद अहमत ने 22 वी जिला इस तरीय केरम प्रतियोगिता को जीता है दोस्तों आपको बता दी है प्रतियोगिता भोपाल में आयोजित की जा रही थी और यहीं पल भेल की होस्टर नमर पांच में खेले जारे इस टूनामेंट में आठ खिलाणियों ने हिस्सा लिया था इसमें जो सबसे ज़्यादा पॉइंट हासिल किये है वह इर्शाद अहमत द्वारा किये गए है और इन्होंने यह 22 वी जिला इस तरीय केरम प्रतियोगिता जीत ली है जिसका आयुजन भूपाल में किया जा रहा है आज के question की तो आज का question है हाली में किस जिले में चोथी प्रतियोगिता आयुज़त की गई है इसका answer आफ हमें comment box में दें हम आपके answer का इंतजार रहे है दोस्तो आप मारे channel study universe को ज्यादर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज्यादर ज्यादर शेयर कीजिए ताकि और लोग भी मद्धिपृदिश के GQ के बारे में जान सके और दोस्तों ये format आज से अब भी regular हो जाएगा और एक और दोस्तों important announcement आपको बता दू कि जो जुलाइ-माय का current affair है उसका वीडियो में एक दो दिन में upload करने वाला हूँ तो वो भी आप देखना ना भूले नमस्कार, have a nice day